नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में makaradhvaj Rasayan के बारे में बताने वाला हूँ। यह रसायन पौष्टिक, वीर्यवर्धक, उत्तेजक तथा शरीर में स्फूर्ति बढ़ाने वाला और वाजीकरण है। शुक्र संबंधी सभी प्रकार के रोगों में सेवन करने से विशेष लाभ होता है। शुक्र दोष तथा वीरवाहिनी नाड़ियों की कमजोरी से उत्पन्न नामर्दी के रोग में इसके सेवन से बहुत जल्दी अच्छे हो जाते हैं। इसका प्रभाव वीरवाहिनी नाड़ी तथा वातवाहिनी नाड़ियों पर विशेष होता है। किसी रोग से छुटकारा पाने के लिए शारीरिक दोष, वात, पित्त और कफ तथा दुष्य रस रक्तादि की कमजोरी के कारण शरीर कमजोर हो गया हो, शारीरिक अवयव कमजोर होकर अपने कार्य करने में असमर्थ हो गए हों तो इस रसायन के सेवन अवश्य करना चाहिए। कुछ दिन तक गोदुग्ध या मक्खन अथवा मलाई के साथ सेवन कराने से शरीर को सुंदर, कांतिमान और हुष्ट पुष्ट बना देता है। कुपी पक्व makaradhvaj से विशिष्ट गुण इसमें है। सभी प्रकार के प्रमेह, मधुमेह, बहुमूत्र, सोम रोग, श्वेत प्रदर, कठिन वात रोग, हृदय और मस्तिष्क की दुर्बलता, खांसी, श्वास, सन्निपात ज्वर आदि अनेक रोगों में उचित अनुपान के साथ देने से यह रसायन अमृत तुल्य लाभ करता है। इस रसायन में मुख्य घटक स्वर्ण भस्म या वर्क दो तोला, बंग भस्म, कांत लौह भस्म, मोती भस्म, जावित्री, जायफल, चांदी भस्म, कांस्य भस्म, रस सिंदूर, प्रवाल भस्म, कस्तूरी, शुद्ध कपूर और अभ्रक एक एक तोला तथा स्वर्ण सिंदूर नौ तोला लेकर एकत्र कर खरल कर ले। मात्रा और अनुपान दो दो रत्ती सुबह शाम मधु और अदरक रस के साथ अथवा रोगानुसार उचित अनुपान के साथ देने से विशेष लाभ होता है। दोस्तों, इस रसायन के प्रयोग से वीर्यवर्धक, उत्तेजना तथा शरीर में स्फूर्ति बढ़ने लगता है तथा अगर आपके लिंग में तनाव नहीं आता हो तो उसमें भी विशेष लाभ करता है।